तो चलो इस वाले क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों, इसमें क्या कहते हैं कि अगर एक सैटेलाइट है सर्कुलर ऑर्बिट इक्वेटर के राउंड घूम रहा है, ये टू डी व्यू में ऊपर से देख रहा हूँ, और ऑर्बिट रेडियस, ये पूरी जो ऑर्बिट की रेडियस है वो अपनी आर है ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है, अर्थ के सेंटर से, और ये पॉइंट ए पर है सैटेलाइट। तो अगर इक्वेटर से कोई आदमी देखता है, कोई ऑब्जर्वर है, तो ये प्यारा सा ऑब्जर्वर है जो इक्वेटर पे रहता है, तो अगर ये इक्वेटर पे रहता है तो इसको जो सैटेलाइट है ये कहते हैं कि अगर ये, ये satellite revolve in a circular orbit of radius this point from west to east, तो वेस्ट से ईस्ट सैटेलाइट घूम रहा है। एक डायग्राम मैं यहाँ आपके लिए बना देता हूँ तो आपको और थोड़ा सा बेहतर तरीके से ये ज़्यादा फील आएगा। तो ये कहना क्या चाह रहे हैं, तो एक सैटेलाइट ऐसे थोड़ा सा घूम रहा है इक्वेटर पे वेस्ट से ईस्ट, ठीक है। तो ये जो सैटेलाइट है वो इक्वेटोरियल प्लेन में है और ऐसे घूम रहा है। ये अपनी अर्थ पर, अर्थ, ये जो अर्थ है अपनी एक्सिस पर ओमेगा से घूम रही है, और अर्थ भी वेस्ट से वेस्ट, हाँ, अर्थ भी वेस्ट से ईस्ट ही घूम रही है ओमेगा से, और ये जो सैटेलाइट है ये भी वेस्ट से ईस्ट ही घूम रहा है ऐसे, ये यहाँ पर सैटेलाइट है, तो ये सैटेलाइट ऐसे चक्कर लगा रहा है। क्लियर हो रहा है ये बात? तो हमें ये कहते हैं अगर टू डी व्यू में इसको देखोगे तो टू डी व्यू में अगर देखोगे तो यहाँ से किसी पॉइंट पर अगर तुम देखोगे, यहाँ पर किसी पॉइंट पर सैटेलाइट किसी इंस्टेंट, अगर अर्थ पे कोई पॉइंट है तो अर्थ पे कोई पॉइंट है तो वो ऐसे रोटेट कर रहा है इस सेंस में, ठीक है, इस सेंस में इस पॉइंट पर रोटेट कर रहा है, तो उसी सेंस में जो है सेंस ऑफ रोटेशन किसी पॉइंट का यहाँ पे सैटेलाइट का वो भी अलग ही वेलोसिटी से उसी डायरेक्शन में टेंजेंशियली मूव कर रहा होगा, ये ऐसे। तो ये जो सैटेलाइट है उसको मैं, अ, बॉडी टू बोलता हूँ, और जो अर्थ है, अर्थ पर कोई पार्टिकल है उसको मैं बॉडी वन बोलता हूँ। थोड़ा सा रुको और सोचो, ठीक है ना, थोड़ा सा रुको और सोचो कि ये वाली चीज। तो यहाँ से तुम देखोगे कि ये कह रहे हैं कि वो जो सैटेलाइट है एवरी टाउ, ये जो टाउ है time period 11.6 hour appear over certain point, मतलब अगर इस पॉइंट से कोई ऑब्जर्वर यहाँ पर खड़ा है तो उसको ये सैटेलाइट हमेशा इस टाउ टाइम टी 11.6 आवर के बाद दिखाई दे ही रहा है।
तो using this data calculate the mass of the earth, मतलब अर्थ का हमें मास का कैलकुलेशन करना है इस डेटा से। तो सबसे पहले तुम देखोगे कि अगर कोई सेटेलाइट है, ये चक्कर लगा रहा है और दोबारा यहीं आ रहा है, दोबारा यहीं आ रहा है, तो डिस्टेंस कितना चला होगा, टू पाई आर। तो टाइम इज इक्वल टू जो है, time is equal to distance is equal to two pi r चला होगा और, अ, लीनियर वेलोसिटी, लेकिन velocity of the, uh, satellite with respect to earth ये आ जाएगा, क्योंकि अर्थ पे भी वो प-, वो पर्सन रोटेट कर रहा है ना भाई, कुछ लीनियर वेलोसिटी भी से। तो यहाँ से इसको मैं बड़े आराम से लिख सकता हूँ कि टू पाई आर और v is equal to r omega होता है, तो velocity of satellite omega of satellite with respect to earth यहाँ से, तो यहाँ से जो टाइम, यहाँ से जो ओमेगा की omega of satellite with respect to earth आ जाएगा, वो आ जाएगा टू पाई अपान टाइम को टाउ से इन्होंने डिनोट किया है। और इस इक्वेशन को मैं लिख सकता हूँ omega of satellite minus omega of earth is equal to two pi और टाउ। तो ये अभी मैं इक्वेशन इसको यहीं रहने देता हूँ और मैं इस इक्वेशन को इक्वेशन फर्स्ट बोल देता हूँ, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। अब मेरा टारगेट है ओमेगा वन और ओमेगा टू निकालना और फिर इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे। अब सेटेलाइट अगर घूम रहा है तो उस पर सेंटीपीटल फोर्स लग रहा होगा। अगर ये सेटेलाइट है, यहाँ पर सेटेलाइट है ऐसे, तो उस पर जो सेंटीपीटल फोर्स है वो सेंटर की तरफ लग रहा होगा, और ये सेंटीपीटल फोर्स कौन दे रहा होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो फिर इस इक्वेशन को मैं सॉल्व करता हूँ। तो centripetal force is given by gravitational attraction of the satellite, ठीक है ना, और अर्थ के बीच। तो इसका मतलब ये हुआ सेंट्रीपिटल एक्स जो फोर्स होता है वो mass of the satellite omega M R omega square होता है, तो एम आर ओमेगा का स्क्वायर, ठीक है, और is equal to g mass of the earth, earth है ना, तो मास ऑफ द अर्थ और मास ऑफ द सैटेलाइट और रेडियस आर का स्क्वायर। तो यहाँ से एम ने एम को ख़त्म कर गया, तो यहाँ से जो ओमेगा ऑफ सैटेलाइट आ जाएगा तो उसकी जो वैल्यू आ जाएगी ओमेगा ऑफ सैटेलाइट वो आ जाएगी जी एम और रेडियस आर की पावर क्यू अंडर रूट ये, this is what, this is the omega of satellite. और ओमेगा ऑफ अर्थ कितना होगा, this is angular velocity of satellite, angular velocity of satellite. तो ये जो कहानी है वो किसकी है, ये सैटेलाइट की है। तो अगर तुम बात करोगे यहाँ ओमेगा ऑफ अर्थ की बात करोगे तो ये आ जाएगा टू पाई टी अंडर रूट, तो ये अर्थ की है, ठीक है ना, ये ओमेगा अर्थ की। तो इन दोनों की वैल्यू अगर मैं यहाँ से लिखता रखता हूँ, तो अगर मैं यहाँ इन दोनों की वैल्यू रखता हूँ तो जी एम आर की पावर क्यू अंडर रूट और यहाँ से minus two pi time period T और यह आ जाएगा टू पाई और यहाँ से टाउ। तो कुल मिला के अगर तुम यहाँ देखोगे तो हमें मास ऑफ द अर्थ चाहिए, तो इसका मतलब ये हुआ कि G mass of the earth radius R की पावर क्यू अंडर रूट, तो यहाँ से जब इसको देखोगे तो टू पाई यहाँ से टाउ का इधर आ गया प्लस टू पाई और ये टाइम अर्थ का टाइम पीरियड। तो यहाँ से तुम हमारा फाइनल कैलकुलेशन क्या चाहिए, मास ऑफ अर्थ चाहिए। तो मास ऑफ अर्थ के लिए इसको मैं दोनों साइड स्क्वायर कर दूं तो यह इधर बचेगा जी एम ओवर आर की पावर क्यू और इधर बचेगा फोर पाई का स्क्वायर और यह जाएगा one upon tau plus one upon time period T की ये स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि मास ऑफ अर्थ जो आ जाएगा वो आ जाएगा फोर पाई का स्क्वायर रेडियस आर की पावर क्यू डिवाइड कर दें ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, मल्टीप्लाई कर दें one upon tau plus one upon time period T का ये। तो ये बेसिकली क्या है, this is the final expression for what, this is the final expression for mass. तो ये अब इसमें आर की power cube, radius of the earth, constant time period tau, ये सारे ऊपर का डेटा रखोगे तो तुम्हें solution मिल जाएगा। तो put all, put all the, all the values, all the values of, all the values of constant. तो इन सारे कांस्टेंट की वैल्यू पुट करोगे तो यहाँ से मास ऑफ द अर्थ जो आ जाएगा, मास ऑफ अर्थ एम की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी six point two seven into ten की पावर ट्वेंटी फोर के जी। तो ये फाइनली बेसिकली यही हमारा solution है जो हमें चाहिए था। तो आई होप कि आपको बहुत मज़ा आया होगा, और अगर मज़ा आया है, समझ में आ गया और कुछ तुम्हें हेल्प मिल रहा है तो please support me. Thanks for watching this video. Bye bye, take care.